Hello my dear students, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं सभी लोग बहुत बढ़िया हैं। तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel AS TECHNIC। हम सभी लोग देखते हैं कि आखिर हम लोगों को मैथ फर्स्ट में नॉलेज लेने के बाद अब मैथ सेकंड में क्या-क्या चीजें पढ़नी है। और एक चीज याद रखिएगा बेटा, मैथ सेकंड जितनी इंपॉर्टेंट है उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट मैथ फर्स्ट नहीं था। रीजन इसका यह है क्योंकि मैथ सेकंड में आप लोग जो चीज सीखने वाले हैं वो आपकी मैथ थर्ड में बहुत ज्यादा यूज होने वाली है। ठीक है, अप्लाइड मैथ पढ़नी है, बहुत से लोग आपको मैथ पढ़ाएंगे, हम लोग आपको पढ़ाएंगे applied mathematics second. क्या है ये syllabus, आइए इसके बारे में पढ़ते हैं। सो हम लोग इस syllabus में ज्यादा नहीं, केवल और केवल चार यूनिट डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहली जो यूनिट है यह है आपकी इंटीग्रल कैलकुलस। मोस्टली जितने भी यूट्यूब चैनल्स होंगे आपको वो केवल और केवल यह यूनिट ही आपको कम से कम तीन महीने तक पढ़ाते रहेंगे। लेकिन आपको उन अनएक्सपीरियंस टीचर से पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जिन्हें जब ये नहीं पता कि पेपर सत्तर नंबर का आता है यूपी में कि पचास नंबर का आता है, वो आपको क्या ही मैथ पढ़ाएंगे। वो तुम्हारी तैयारी करवाएंगे सत्तर नंबर के हिसाब से, जबकि मैथ का पेपर जो होता है वो पचास नंबर का आता है यूपी में। तो यहां आप देखिएगा, सबसे पहले इंटीग्रल कैलकुलस सेकेंड पढ़ना है, समाकल कैलकुलस फर्स्ट, इसके बाद इंटीग्रल कैलकुलस सेकेंड पढ़ना है। ये बहुत से बच्चे जो हैं इसमें केवल और केवल एक चीज पढ़ के चले जाएंगे, क्या? सिम्पसन, बस। लेकिन मैं आपसे बता दूं, इंटीग्रल कैलकुलस सेकेंड में हम लोग चार मेथड भी पढ़ेंगे और वो चार मेथड इतनी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, कि वो आपके पेपर में कम से कम पंद्रह नंबर की आती है, केवल वो चार मेथड, ठीक। और ये चार मेथड आपको शायद ही कोई पढ़ाएगा, केवल और केवल AS TECHNIC APP पर आपको ये सारी चीजें पढ़ाई जा रही हैं। तीसरी यूनिट हमारी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है, निर्देशांक ज्यामिति है, जहां से मोस्टली टीचर गलत करते हैं क्वेश्चन। मोस्टली टीचर क्वेश्चन गलत करते हैं जब उनसे पूछा जाता है कि उनको एक पॉइंट दिया गया है, बताओ ये पॉइंट कौन से निर्देशांक में होगा, वो पॉइंट बहुत से टीचर आपको गलत बताएंगे। कॉन्सेप्ट पता ही नहीं है कि कॉन्सेप्ट क्या है उस चीज का। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं बेटा, सेकंड semester में भटकने की जरूरत नहीं है। आप केवल और केवल आपकी जो किताबें आ रही हैं ना मैथमेटिक्स की, वो उस किताबों से पढ़ाएंगे, किताब में भी गलत दिया गया है ये, ठीक है। और ये आपको केवल और केवल AS TECHNIC पे सही बताया जाएगा कि क्या चीज सही है, आप कैसे कोऑर्डिनेट फाइंड करना सीखेंगे, ठीक है। इसके अलावा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री सेकंड, बस ये चार यूनिट हम लोगों को यहां पे पढ़नी है। निर्देशांक ज्यामिति द्वितीय, निर्देशांक ज्यामिति प्रथम, समाकलन कैलकुलस द्वितीय और समाकलन कैलकुलस फर्स्ट। बस चार यूनिट, बस और कुछ नहीं।
केवल चालीस चालीस वीडियो ज्यादा से ज्यादा AS TECHNIC की, इससे ज्यादा कुछ नहीं। और ये सब कुछ पहले से अपलोड है, और आप ये मत सोचे कि सर अपलोड है तो क्या लाइव नहीं मिलेगा, नहीं बेटा, लाइव भी मिलेगा आपको। आइए इनके थोड़ा अंदर चलते हैं डिटेल्ड syllabus में कि हम लोग को क्या-क्या पढ़ना है। सो इंटीग्रेशन जो आपका होगा, यहां पे दो टाइप का इंटीग्रेशन होता है, डेफिनेट इंटीग्रेशन और इनडेफिनेट इंटीग्रेशन, मतलब अनिश्चित समाकलन और समाकलन, निश्चित समाकलन। अनिश्चित समाकलन में हम लोगों को पांच यूनिट पढ़, चार यूनिट पढ़नी है, ठीक है, पांच क्वेश्चन पढ़, पांच चैप्टर पढ़ने हैं। पहले आपका क्या मेथड ऑफ इंडेफिनिट इंटीग्रेशन, जो कि हम लोगों पहला चैप्टर है, सिंपल इंटीग्रेशन हम लोग इसमें पढ़ेंगे। इसके बाद फिर हम इंटीग्रेशन को प्रतिस्थापन विधि द्वारा पढ़ेंगे, सब्स्टिट्यूशन मेथड द्वारा पढ़ेंगे। फिर हम लोग इंटीग्रेशन को पढ़ेंगे बेटा किससे, रेशनलाइजेशन मेथड द्वारा, परिमेयीकरण भिन्नों द्वारा पढ़ेंगे। फिर हम लोग पढ़ेंगे पार्शियल फ्रैक्शन द्वारा, अर्थात आंशिक भिन्नों द्वारा। और उसके बाद फिर हम आपको पढ़ाएंगे खंडशः समाकलन, जिसको हम बोलते हैं इंटीग्रेशन बाय पार्ट। और फिर हम लोग पढ़ेंगे कुछ स्पेशल फंक्शन का समाकलन, मतलब इंटीग्रेशन ऑफ कुछ विशेष फंक्शन का, विशेष फलनों का समाकलन। तो ये पांच चैप्टर हम लोगों को इस वीडियो में, इस फर्स्ट चैप्टर में, फर्स्ट यूनिट में पढ़ने हैं। इसके बाद जब हम डेफिनेट में आएंगे सेकंड में, तो सेकंड में देखिए आप यहां पे सेकंड में हम लोगों को सबसे पहले तो यह सीखना है कि डेफिनेट इंटीग्रेशन क्या होता है और डेफिनेट इंटीग्रेशन को कैसे सॉल्व किया जाता है, उसका कॉन्सेप्ट। उसके बाद फिर हमें कुछ प्रॉपर्टी बेस्ड न्यूमेरिकल भी सीखने पड़ेंगे। प्रॉपर्टी बेस्ड न्यूमेरिकल बेटा बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, एग्जाम में पांच नंबर और सात नंबर तक के ये क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। इसके अलावा इंडेफिनिट जो आपको, सॉरी, जो डेफिनेट इंटीग्रेशन होता है उसका यूज करके कर्व की लंबाई निकालना, एरिया, सराउंडेड एरिया फाइंड करना, पैराबोला का एरिया फाइंड करना, एलिप्स का एरिया फाइंड करना, किसका यूज करके बेटा, इंटीग्रेशन का यूज करके। मीन प्लेन निकालना है ना, मीन वैल्यू निकालना, ये सारी चीजें हम लोग जो है किससे पढ़ेंगे, इंटीग्रेशन का यूज करके पढ़ेंगे। और आप यकीन मानो बेटा, बहुत सारे टीचर्स जो है यूट्यूब पे क्लास आपकी लेंगे, लेकिन ये सेकंड जो कैलकुलस वाला पार्ट है ये बहुत कम टीचर आपको पढ़ाएंगे। और ये आपको केवल और केवल AS TECHNIC पे पूरा रिकॉर्डेड लेक्चर आपको मिल जाएगा, साथ में आपको लाइव लेक्चर भी TECHNIC आपको अभी के अभी ज्वाइन कर ले। इसके बाद फिर इसमें हम लोग चलेंगे दूसरे चैप्टर के बाद तीसरे चैप्टर में। तो तीसरे चैप्टर में हम लोगों को सिम्पसन के दो रूल पढ़ने हैं, एक है वन अपॉन थ्री रूल और एक है आपका थ्री अपॉन एट रूल। इसके बाद एक है आपका ट्रेपेजॉइड नियम। इन सब नियमों को हमें पढ़ना है। इसके बाद फिर हम लोगों को numerical solution of algebraic equation, मतलब जो हमारे बीजगणितीय समीकरण होते हैं उनका सॉल्यूशन निकालना सीखना है। कितनी मेथड से बेटा देखो तो चार मेथड आपकी यहाँ पे हैं। एक है आपकी द्विविभाजन विधि जिसको हम बोलते हैं बाई बाई सेक्शन मेथड, दूसरी है बेटा रेगुला फॉल्सी विधि, तीसरी आपकी न्यूटन रेप्सन विधि और एक है आपकी numerical solution of simultaneous equation using Gauss elimination विधि। ठीक है, तो गॉस एलिमिनेशन विधि द्वारा, न्यूटन रेप्सन विधि द्वारा, रेगुलर फॉल्सी मेथड द्वारा और बाइसेक्शन मेथड मतलब द्विभाजन विधि जिसको हम बोलजानो मेथड भी कहते हैं, तो बोलजानो विधि द्वारा हम लोगों को ये सारी चीजें पढ़नी है। तो यहां पर आपका होता है कैलकुलस सेकंड का पूरा टॉपिक क्लियर। ठीक है, और बहुत सिंपल चीजें हैं ये, ये मेथड बहुत आसान है, इनको भी हम लोग जो है बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे। क्लासेस आपकी स्टार्ट हो ही चुकी हैं कल से, तो कल से आप लोग जो है ठीक छह बजकर पंद्रह मिनट पर जरूर जुड़िए। AS TECHNIC से लाइव क्लास चल रही है मैथ सेकंड की, यूट्यूब पर भी चल रही है, ऐप पर भी चल रही है। यूट्यूब पर चलने वाली जो क्लासेस होंगी उनकी वीडियो और उनका पीडीएफ आपको तुरंत मिलेगा केवल और केवल AS TECHNIC APP पर। इसके अलावा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो फर्स्ट है, इसमें हम लोगों को केवल सर्कल के बारे में पढ़ना है। फर्स्ट कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में इसके बारे में केवल सर्कल के बारे में पढ़ना है कि सर्कल क्या होता है, वृत्त क्या होता है, वृत्त की इक्वेशन क्या होती है, वृत्त के अंदर बिंदु कब आता है, वृत्त के बाहर पॉइंट कब होता है, एक सर्कल की इक्वेशन कैसे निकाली जाती है, सर्कल का सेंटर कैसे निकाला जाता है, रेडियस कैसे निकाली जाती है, रेडियस से सेंटर पर परपेंडिकुलर डालने पर हमारे कॉर्ड की लेंथ कैसे निकाली जाती है, इंटरसेप्ट फॉर्म क्या होता है, डायमीटर का यूज करके सर्कल की इक्वेशन कैसे निकालते हैं। मतलब पूरा सर्कल चैप्टर हम लोगों को इस कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री फर्स्ट में पढ़ना है। इसके बाद कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री सेकंड जो आपकी है, इस सेकंड में आपको सबसे पहले तो सीखना है थ्री डी के बारे में, है ना, कि थ्री डी आपकी क्या होती है, थ्री डी में आपके कौन-कौन से आ, क्या बोलते हैं, कौन-कौन से पॉइंट्स हैं, है ना, मतलब आपके एक्सेस जो होते हैं, X axis, Y axis, Z axis, उनमें कौन सा पॉइंट किस ऑक्टेट में होता है, ठीक है, कौन से ऑक्टेट में होता है, वो सारी चीजें पढ़ेंगे। फिर हम लोग पढ़ेंगे कि स्ट्रेट लाइन क्या होती है, है ना, स्ट्रेट लाइन क्या होती है, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन कैसे निकाली जाती है, एक प्लेन से स्ट्रेट लाइन तक की डिस्टेंस क्या होती है, ठीक है, दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस क्या होती है, डायरेक्शन दिक्कोज्याएं क्या होती हैं, दिक अनुपात क्या होते हैं, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन को फाइंड करना, है ना, दो पॉइंट दिए गए हैं, तीन पॉइंट दिए गए हैं, उनसे गुजरने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात करना, ये सारी चीजें जो है हम लोग को इस चैप्टर में पढ़ना है। अब syllabus केवल इतना है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो वो एक्स्ट्रा चीजें क्या होंगी वो आपको AS TECHNIC APP बताएगा कि एक्स्ट्रा चीजें जो एग्जाम में पूछी जाती हैं वो क्या है इस syllabus के अकॉर्डिंग।
तो ये पूरा syllabus आपको AS TECHNIC APP पर कराया जाएगा। सभी लोग तुरंत AS TECHNIC APP ज्वाइन कर लें। AS TECHNIC पर मैथ के अलावा आपके जितने भी टेक्निकल सब्जेक्ट हैं उन सभी की तैयारी बेहतर तरीके से कराई जा रही है, ताकि आपको आने वाले समय में, आने वाले semester में कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तुरंत AS TECHNIC APP ज्वाइन करें। अरे क्यों डर रहे हो और क्यों तन्हा बैठकर देख रहे हो अपने हाथों की लकीर को? उठो, बांधो कमर और अपनी मेहनत से लिख दो बेटा अपनी तकदीर को। तो तुम्हारे दोस्तों ने तो कोर्स परचेस कर लिया है, तुम पछताओगे अगर नहीं करोगे। तुरंत कोर्स परचेस कर लो और अभी के अभी AS TECHNIC ज्वाइन करो। जय हिंद, जय भारत।